तो हाल ही में मैं एक टूर पे था जहाँ पे मैंने प्रकृति के कुछ बहुत ही खूबसूरत नज़ारे देखे और इन्हीं नज़ारों में से मैंने कोशिश की है कुछ प्रकृति के ऐसे नज़ारों को कैप्चर करने की और उनको फिर हम ड्रॉ करने की, क्योंकि जो नेचर के कलर्स हैं ना, उनको समझना बहुत ज़रूरी है किसी भी आर्टिस्ट के लिए। तो आज इस वीडियो के माध्यम से नेचर के कुछ खूबसूरत रंगों को समझने की कोशिश करेंगे और एक अच्छा सा tutorial करेंगे। तो जहाँ रुका था मैं वहाँ पे एक सुंदर सा ऐसा lotus था, आज इसी को ड्रॉ करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त अंकित और आज हम लोग इन जो ये आप देख रहे हो lotus, इसको ड्रॉ करने वाले हैं यूजिंग Soft pastels. और एक बहुत बेसिक ट्रिक है जो अगर आपने समझ ली ना, जो आपने सीख ली, तो आप कोई भी Soft pastel drawing कर लोगे। मतलब बेसिक फंडामेंटल्स आपके यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। जो बिल्कुल बिगिनर हैं उनके लिए ये एक बहुत ऐसा tutorial है कि जो अमृत के समान है। मतलब अगर ये समझ लिया तो आप Soft pastel drawing कभी भी कर सकते हो। तो अभी मैं शुरुआत कर रहा हूँ आउटलाइंस के साथ। यहाँ मैं एक pastel pencil यूज़ कर रहा हूँ, आपको ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास नॉर्मल पेंसिल है आप उससे ड्रॉ करो, वाइट Charcoal pencil है उससे ड्रॉ करो, ब्लैक Charcoal pencil है तो उससे भी ड्रॉ कर सकते हो। किसी भी ऐसी पेंसिल से आप ड्रॉ कर सकते हो, बस आउटलाइंस की बात है। मेरे पास है ये पेंसिल तो मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, हालांकि इसका कोई यूज़ अभी सिग्निफिकेंटली नहीं होगा जो आप देखोगे भी। तो मोस्टली देखो बस केवल आउटलाइन के लिए मैंने इसको यूज़ कर लिया क्योंकि मेरे पास ये पेंसिल है, ठीक है। नाउ अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ने वाले हैं क्योंकि हम डायरेक्टली आएंगे डार्कर एरियाज़ पे। तो अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा आइडेंटिफाई कर देता हूँ कि डार्क एरिया है कौन-कौन सा, ये पेंसिल को ही यूज़ करके। रादर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि ये पेंसिल आपके पास होनी चाहिए, it is just to show कि जो रेड एरियाज़ हैं वो इस lotus में कहाँ कहाँ पे हैं। अब हम आ गए हैं pastel ब्लॉक्स पे, जो मेन आपका यहाँ से शुरुआत होगी अगर आपके पास खाली pastel ब्लॉक्स ही हैं तो, ठीक है। तो अब सबसे पहले जो कलर्स देखो एकदम एग्जैक्टली कलर्स आपको नहीं मिलेंगे, फिर आपको बहुत वाइड रेंज लेनी पड़ेगी। तो जो कलर अवेलेबल है उसी से अभी ड्रॉ करना शुरू किया है। और थोड़ा सा मैजेंटा की तरफ का ये कलर है, हालांकि एग्जैक्ट वो कलर नहीं है, लेकिन फिर भी आप इससे बना सकते हैं कलर। और इसी तरह से अगर आपको गहराई से सीखना है Soft pastel के बारे में तो मेरे Soft pastel की एक क्लास है skillshare पे, वो ज़रूर ज्वाइन करो, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बहुत सारे लोगों ने सीख रखा है वहाँ पे, पाँच हज़ार से ऊपर स्टूडेंट्स हैं जो वहाँ सीख रहे हैं रेगुलर बेसिस पे, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। अब आ जाते हैं क्लास पे तुरंत से वापस, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, बहुत जल्दी से मैंने समझाने की कोशिश की है। तो मैंने देखो आउटर एरियाज़ को कैप्चर कर लिया, लार्जर एरियाज़ को। अब थोड़ा सा बैकग्राउंड जो है उसमें थोड़ा ग्रीन, थोड़ा सैप ग्रीन, थोड़ा सा ब्लैक, थोड़ा सा ब्राउन, उसको भी यूज़ करेंगे to actually get the depth of this particular, uh, Soft pastel drawing. तो जब भी देखो हम इस तरह के स्टिल लाइफ या फिर कुछ प्लांट स्टडी या बर्ड स्टडी, एनिमल स्टडी ऐसा कुछ करते हैं ना, तो बैकग्राउंड का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और बैकग्राउंड जितना बेहतर ढंग से अगर आप बनाओगे तो उतना ही अच्छे से जो फोरग्राउंड है, जो बाहर का मेन drawing है वो नज़र आएगा। इंपॉर्टेंट अभी ये है कि जो पेपर है ये एक Toned paper है। सबसे अच्छी बात है Soft pastel सभी भी आप ड्रॉ करो, Toned paper यूज़ करो, कोई भी कंपनी का ले सकते हो आप, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। कुछ नहीं तो आप क्राफ्ट पेपर भी ले सकते हो मार्केट से, बस थोड़ा सा रफ़ होना चाहिए। अब देखो जो वेरिएंट कलर यूज़ कर रहा हूँ, कभी सैप ग्रीन कभी लाइट ग्रीन। अभी बिल्कुल ही ऐसा लग रहा है कि इसको बोलते हैं अंडर painting एक तरीके की, समझ लो आप। हालांकि हम पानी नहीं यूज़ करेंगे, कुछ लोग आर्टिस्ट पानी भी यूज़ करते हैं पेस्टल्स में, लेकिन यहाँ पे हम डायरेक्टली बस अभी यहाँ तक किया हमने। अब हमने फिंगर्स को यूज़ करना है स्मज करने के लिए। आ, मेरी आदत है मैं डार्केस्ट वाले एरिया से पहले शुरू करता हूँ, लेकिन कोशिश करनी चाहिए लाइटेस्ट एरिया से शेडिंग को इनबिल्ट करने का शुरुआत करनी चाहिए। अब ये आदत आदत की बात है, सबकी अपनी अपनी प्रेफरेंसेस हो सकती हैं। अब एक जितना ये कर लेने के बाद इस तरह से आपको नज़र आएगा बिल्कुल ब्लरी इमेज। फिर आप एक लाइटर कलर यूज़ करो जो भी आपके पास अवेलेबल हो। मेरे पास यही कलर अवेलेबल है, फेशियल कलर जिसको बोलते हैं, फ्लैश कलर, तो अब मैं उसी को यूज़ कर रहा हूँ। आपके पास अगर कोई और पिंक के ऑप्शंस हैं तो आप यूज़ कर सकते हो। और ये वाली drawing में मैं चाहूँगा कि आप लोग भी इसे ड्रॉ करो, इस इमेज को, कोई भी फ्लावर की इमेज ले लो अगर ये नहीं करनी है तो, और यही प्रोसेस यूज़ करो कि पहले जो majority of the colour, then dark colour backgrounds में, अब उसके बाद लाइटर कलर, और फिर उसके बाद कुछ रेड्स कलर्स को भी यूज़ कर रहा हूँ मैं इनसाइड दी पैच। जनरली मैं बोलता हूँ कि डार्कर एरिया को पहले करो, लेकिन यहाँ पे अभी कुछ और तकरीबें यूज़ की जा रही हैं, तरकीबें यूज़ की जा रही हैं। अब यहाँ पे आप वाइट Charcoal pencil आपको लेनी है, अगर नहीं है तो वाइट pastel pencil भी ले सकते हो, बहुत अच्छा काम करती है। वाइट Charcoal pencil आजकल बहुत सारी ब्रांड्स की आने लगी हैं, तो वो यूज़ कर सकते हो। फिर साथ में मैं कुछ अदर Charcoal pencil को भी यूज़ करने की कोशिश किया, बट उतना वर्क किया नहीं उसने, तो छोड़ दिया मैंने उसको। अब मैं pastel ब्लॉक्स पे फिर से आ गया हूँ और जो बिल्कुल हाईलाइट सी ना येलो कलर की जो इनसाइड नज़र आ रहा है lotus की, उसको मैं केवल लाइंस मार रहा हूँ वहाँ पे, बहुत हल्की हल्की लाइंस यूज़ कर रहा हूँ, जिससे कि वो lotus जो है बहुत प्रॉपर ढंग से नज़र आने लगे। और ये drawing मैंने बेसिकली, मैं आउटडोर में था, मैं घूम रहा था कहीं पे, जहाँ होटल पे मैं रुका था वहाँ पे एक lotus था जो रोज़ खिलता था और रोज़ फिर शाम को बंद हो जाता था, जैसे कि इनकी नेचर होता है। तो वो मैं देखता था और मैं बहुत अप्रिशिएट करता था, मैं बहुत आकृष्ट होता था इस चीज़ से कि एक्चुअली में ऐसा होता है और मतलब नेचर ने कितना खूबसूरती से बनाया है, उसमें भी जैसे प्राण है एक तरीके का।
अब सिमिलर यही प्रोसेस करते हुए जब आगे बढ़ोगे ना, थोड़ा ब्लेंड करोगे, थोड़ा सा कलर यूज़ करोगे, तो एक सर्टेन लेवल के बाद काफ़ी चीज़ें फिनिश्ड हो जाएंगी। अभी एकदम रफ लग रहा है, लेकिन धीरे धीरे जब इसमें ऐड करते जाओगे तो थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ, देखो जैसे यहाँ पे ऐसा नज़र आने लगेगा। अब इसके बाद कुछ हाईलाइट्स को क्रिएट करना है, जैसे मैं कर रहा हूँ, जैसे येलो को कुछ यूज़ करो बैकग्राउंड में, और जो आगे का जो lotus है उसमें जो आपने वाइट वगैरह यूज़ किया है उससे खूबसूरती इस तरह से और निकल के आने लगेगी। जितना और काम करते जाओगे उतना ही खूबसूरत हो जाएगा। I hope कि ये tutorial आपको पसंद आया होगा। एक छोटा सा tutorial था, बेस कैसे क्रिएट करना है इसके बारे में और बाद में फिनिश कैसे हो जाएगा उसके बारे में। तो उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। Thank you so much. इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, आगे आने वाले और भी tutorial आपके साथ एंजॉय करेंगे। Love you all friends, bye.